अगर आपके भी सिर में जुएँ हो गई हैं, बहुत ज़्यादा खुजली होती है, डैंड्रफ की परेशानी बहुत बढ़ गई है और सिर में बहुत ज़्यादा जुएँ हो गई हैं, तो आज का ये वीडियो आपके लिए है। जुओं की तकलीफ से छुटकारा पाने के लिए और जुओं को हमेशा के लिए ख़त्म करने के लिए आज मैं आप लोगों के साथ एक बड़ी ही कमाल की होम रेमेडी शेयर करने वाली हूँ। ये इतनी इफेक्टिव है कि एक ही बार में आपको इसके रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएंगे। इसे बनाना बहुत आसान है और रिजल्ट भी बहुत जल्दी मिलते हैं। अक्सर हम लोग देखते हैं कि जब भी हम लोग होम रेमेडी को ट्राई करते हैं ना, तो उसको अपना असर दिखाने में थोड़ा सा समय लगता है। दो तीन बार का यूज करने के बाद हमें रिजल्ट मिलना शुरू होते हैं। लेकिन आज मैं आपको अदरक की मदद से एक ऐसी रेमेडी बताने जा रही हूँ जो कि जुओं की तकलीफ को आपसे कोसों दूर कर देगी और दोबारा आपको कभी भी जिंदगी में जुओं की तकलीफ कभी नहीं होगी। सबसे पहले यहाँ पर मैंने अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा लिया है। अदरक हमारे पौधे की जड़ होती है, इसीलिए इसे अच्छे से वॉश कर लें और फिर इसका इस्तेमाल करना है। तो वॉश करने के बाद यहाँ पर मैंने अदरक का छिलका इस तरीके से निकालना शुरू कर दिया है। हम अदरक के छिलके को निकालने के बाद इसे बारीक बारीक टुकड़ों में काटेंगे और इसका हमें इस्तेमाल करना है। या फिर आप लोग इसे छोटे टुकड़ों में काट कर आप ब्लेंडर में डालकर अदरक का पेस्ट बनाकर तैयार कर सकते हैं। वैसे मैं तो क्या करूंगी कि इसका छिलका रिमूव करूंगी और डायरेक्टली ग्रेटर की मदद से इसे ग्रेट कर लूंगी और अदरक के रस को निकाल लूंगी। अदरक के रस में एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती हैं जो कि हमारे स्कैल्प में हो रहे बैक्टीरियल ग्रोथ को खत्म करने के लिए सबसे बेस्ट है। अदरक में एंटीबैक्टीरियल एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज भी होती हैं जो कि हमारे अगर स्कैल्प में कहीं भी घाव हो गए हैं ना, जो कि अक्सर जुए होने की वजह से सिर में हो जाते हैं, कहीं कहीं से खून आना शुरू हो जाता है, घाव हो जाते हैं हमारे स्कैल्प में, तो अदरक के रस की मदद से हमारे घाव जल्दी भरेंगे और अदरक के रस की जो खुशबू होती है वो जुओं को बिल्कुल पसंद नहीं होती है, तो वो तुरंत ही खत्म हो जाती हैं। और वैसे भी इसमें एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज के अलावा पीएच लेवल को मेंटेन करने की भी ताकत होती है, यानी कि ये हमारे स्कैल्प के पीएच लेवल को मेंटेन करेगी, स्कैल्प को ज़्यादा एसिडिक भी नहीं होने देगी और हमारे स्कैल्प को हेल्दी रखने का काम करेगी। साथ ही अदरक का रस हमारे बैक्टीरियल ग्रोथ को, फंगल इन्फेक्शन को क्योर करने के लिए सबसे बेस्ट होता है। जैसे हम गला खराब होता है तब हम अदरक का इस्तेमाल करते हैं ना, अलग अलग तरीके से गर्म दूध में या फिर चाय में डालकर, तो वैसे ही हमें अदरक का इस्तेमाल जुओं को ख़त्म करने के लिए भी करना है। ये बहुत ताकतवर रस होता है और तुरंत ही बैक्टीरियल ग्रोथ को ख़त्म कर सकता है। अब हम बात करते हैं कि जुओं की तकलीफ आखिर हमें होती क्यों है। जुओं की तकलीफ किसी भी व्यक्ति को हो सकती है, लड़का हो या फिर लड़की, किसी भी उम्र में उस व्यक्ति को ये तकलीफ हो सकती है। अब बात करते हैं इसके कुछ कारणों के बारे में। जुएं हमें इसलिए होती हैं क्योंकि जब हमारा स्कैल्प बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है, हमारे स्कैल्प में हमारा खुद का ही स्वेट जमा होना शुरू हो जाता है और धूल मिट्टी चिपक जाती है, हम अपने स्कैल्प को ढंग से वॉश नहीं करते हैं, तो ऐसे में जुएं होने की तकलीफ बढ़ सकती है। इसका अगला कारण है जुएं की तकलीफ का कि आप किसी दिन बारिश में गीले हो गए और गीले होने की वजह से आपने सिर को सुखाया नहीं और ऐसे ही आपके बालों में अगर नमी रह गई तो भी आपको जुओं की तकलीफ हो सकती है।
जुएँ की तकलीफ हमें स्टार्ट होती है डैंड्रफ की प्रॉब्लम के बाद। सबसे पहले हमें डैंड्रफ होती है, फिर वो और बढ़ते बढ़ते कीटाणुओं का रूप ले लेती हैं। इसीलिए वायरल इन्फेक्शन को खत्म करने के लिए, इस कीटाणुओं को खत्म करने के लिए हमने अदरक के रस में आधे नींबू को निचोड़ कर डाला है। नींबू के रस में विटामिन सी होता है, जो कि हमारे स्कैल्प के पीएच लेवल को भी मेंटेन करता है और बैक्टीरियल ग्रोथ को खत्म करने का सबसे अच्छे से काम करता है। अब मैं इसमें डालने वाली हूँ नारियल का तेल। एक बड़ी चम्मच भरकर हमें इसमें कोकोनट ऑयल भी डालना है, क्योंकि अदरक हमारे स्कैल्प के लिए थोड़ा सा स्ट्रांग हो जाएगा, इसीलिए मैंने इसमें नारियल के तेल का भी प्रयोग करा है। एक चम्मच नारियल का तेल डालें। नारियल का तेल मल्टीपर्पज ऑयल की तरह काम करता है। इसे ना ही सिर्फ आप अपने बालों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, स्किन के लिए कर सकते हैं, बॉडी ऑयल की तरह यूज कर सकते हैं। अलग अलग फायदे होते हैं नारियल के तेल के। इसीलिए आज मैंने यहाँ पे नारियल का तेल इस्तेमाल करा है, क्योंकि हर किसी के घर में नारियल का तेल होता है और सबसे सस्ता होता है हमारा कोकोनट ऑयल, जो कि हमारे स्कैल्प में हाइड्रेशन को रिस्टोर करने का काम करेगा, जिससे कि आपको सिर में दोबारा खुजली नहीं होगी और स्कैल्प में आपके हाइड्रेशन रहेगा, मॉइस्चर रहेगा। तो अब हमारा अदरक का रस अच्छी तरीके से बनकर तैयार हो चुका है। इसे मैंने नारियल तेल और नींबू का रस भी निचोड़ कर डाला है और अब आपको इसे अप्लाई करना है। मैंने क्वांटिटी कम बनाई है क्योंकि इस रेमेडी को हमें केवल अपने सिर पे अप्लाई करना है, जड़ों पर अप्लाई करना है बालों की, ना ही हमें बालों की लेंथ पर अप्लाई करना है, केवल स्कैल्प पर अप्लाई करना है। तो आप चाहें तो हाथों की मदद से या फिर कॉटन को डिप करते हुए अपने बालों की सेक्शन बाय सेक्शन आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। मैं तो क्या करती हूँ, उस तरीके से अपना नॉर्मल यूज में आने वाला कंघा लेती हूँ और कंघे पे इस तरीके से इसे अप्लाई कर देती हूँ और उसके बाद इसे अपने बालों पर कंघी करना शुरू कर देती हूँ बार बार। एक बार ये ड्राई हो गया, फिर वापस इसे हम डिप करेंगे इस लोशन में, इस सॉल्यूशन में, और उसके बाद इसे हम अपने पूरे बालों पर अप्लाई करेंगे। तो मैं हाथों पर करके दिखा रही हूँ उस तरीके से। ऐसे ही आपको अपने बालों पर इसे रब करना है। इस ऐसा करने से हमारे स्कैल्प का कोई भी हिस्सा नहीं छूटता। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें, चैनल के ऊपर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें।